नमस्कार स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम एस्ट्रो मंत्र में मैं हूँ आपके साथ स्प्रिच्वल गुरू सुनैना और आज मैं आपको बताऊंगी कि राशी के अनुसार कैसा रहने वाला है आपका दिन और हमारे साथ जुड़ेंगे अचारे पी खुराना जी जो बताऊंगे अंक जोतिश के अनुसार कि कैसा रहेगा आपका दिन तो आईए करते हैं शुरुवाद सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की और देखते हैं उनके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है वैपारी कारियों में अच्छी बिक्री होगी और सुधार के साथ नए अफसर भी प्राप्त होगे बिजली एवं उर्जा के शेत्र में अच्छा कारुबार होगा क्या प्राबलम हो सकती है आज के दिन लव रिलेशन्शिप से सम्मंदिज जो चिंता आपको हो रही थी वा काफी हद तक कम होगी लेकिन पूरी तरह से हल होने में और वक्त लगेगा लखी कलर है ओरेंज, लखी नमबर है सेवन भाग्य व्रिद्धी के लिए दूद से बनी चीजों का गनेश जी को भोग लगाएं बात करते हैं व्रिश राशी के और देखते हैं उनके लिए कैसा रहेगा दिन घर में सुखद और प्रेम पून महौल रहेगा प्रेम संबंदों को विवा में परिनित होने के योग बन रहे हैं मौसम के अनुरूप अपनी दिन चर्या रखें खांसी, जुकाम तथा गले संबंदित किसी भी परिशानी को लापरवाही में ना ले लखी कलर है गुलाबी और लखी नमबर है चार आपने क्या करना है हरे कपड़े में पांच मुठी साबुत हरी मूँ बांद कर उसे गनेश मंत्रों के साथ जल में प्रवाहित करना है बात करते हैं मिथुन राशिकी और देखते हैं उनके लिए क्या लेकर आ रहा है आप पूरी उर्जा और मेहनत से अपनी गति विद्यों को अंजाम देंगे और इससे आपकी कारिशंता और अधिक सशक्त होगी क्या परिशानी हो सकती है रिष्टेदारी से संबंदित कोई वाद विवाद बढ़ सकता है गुसा और अवेश हावी ना होने दें लकी कलर है पीला और लकी नंबर है एक क्या उपाए करना है आपने मंदिर में जाकर किसी जरूरा मंद को हरी मूंका दान करना है बात करते हैं कर कराशी की और देखते हैं कैसा रहे गादन करियर संबंदित बातों को आगे बढ़ाने के लिए समय अत्यन शुक सावित होगा क्या प्रॉब्लम हो सकती है अगर कोई कोट के संबंदित मामला चल रहा है तो किसी योग्य वेक्ती से सला मशुरा अवश्य कर लें लखी कलर है हरा और लखी नमबर है दो आपने उपाय क्या करना है गी और शक्कर को मिला कर गाए को खिलाना है बात करते हैं सिंग राशी की पुराने विवादों का असर आज पर ना होने दें वाहन संबल कर चलाने की आविशकता है एक्सिजेंट के कारण लगी चोट को ठीक होने में अधिक वक्त लग सकता है लखी कलर है पीला और लखी नमबर है तीन आपने क्या उपाय करना है क्लियर क्वाट्स क्रिस्टल को धारण करे या फिर आप उसे अपने पिलो के नीचे भी रख सकते है बात करते हैं कन्या राशी की कुछ समय से आप जिस कान की कोशिश कर रहे थे उसे सम्मंदित गती विद्या आगे बढ़ सकती है क्या प्रॉबलम हो सकती है आज के दिन थोड़ी सी लापरवाही आपको नुकसान पहुचा सकती है अपनी एहम और गुसे को साकारत्मक रूप में उप्योग करें लखी कलर है नीला और लखी नंबर है पांच आपने क्या उपाय करना है रोस कॉर्ट्स क्रिस्टल की एंजल अपने पर्स में रखनी है परिशानी हो सकती है रुपए पैसे के लेंद इनके मामले में किसी पर भी भरोसा ना करें साथ ही फिजूल खर्ची पर भी नियंतरन रखना बहुत जरूरी है लखी कलर है परपल और लखी नंबर है छे आपने क्या उपाय करना है गोमती चक्र को लाल कपड़े में बांध कर अपने मंदिर में रखें बात करते हैं वरिश्चिक राशी की अगर किसी को पैसा उधार दिया हुआ है और आज उसके वापस मिलने का उच्चे तफसर है सम्मंदों को सहज बनाये रखने के लिए जरूरी है कि पुरानी नकारात्मक बातों को वर्तमान पर हावी ना होने दे लखी कलर है हरा और लखी नंबर है आठ आपने क्या उपाय करना है अपने लेफ्ट रिस्ट पर ब्लू पैन से काउंट होल लिखें अपने लेफ्ट रिस्ट पर आपने ब्लू पैन से काउंट होल लिखना है क्या आप पॉजिटिव लेकर आ रहा है आज का दिन धनूराशी वालों के लिए आए जानते हैं कुछ प्रभावशाली लोगों से मुलाकात करने का अफसर मिलेगा जिससे पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का समाधान मिलेगा जिससे आपको बहुत राहत मिलेगी क्या परिशानी हो सकती है आज के दिन परिस्तितियों को मजबूत करने के लिए किसी अनुचत गतिविदी का सहारा ना ले बल्कि उचित समय का धहरे से इंतजार करें लखी कलर है लाल और लखी नंबर है तीन आपने क्या उपाय करना है मस्तक पर पीला तिलक जरूर लगाएं बात करते हैं मकर राशी की राजनेतिक तता महत्वपूर्ण लोगों से लाबदायक संपर्ख बनेंगे आपके रुपे पैसे संबंदी नुकसान भी संभव हैं अभी वेवसाई में कोई भी नया निवेश करने के लिए समय अनुकूल नहीं है लखी कलर है गुलावी और लखी नंबर है 9 आपने उपाय क्या करना है हनुमान जी के सामने चमेली के तेल का दीपक जलाना है कुम्बर राशी वालों के लिए क्या पॉजिटिव लेकर आ रहा है दिन वेफसाई गतिविदियों को लेकर किसी बड़े अधिकारी अत्वा राजिये तिग्य से मुलाकात फायदे मन साबित होगी क्या प्रॉब्लम हो सकती है आज के दिन अपनी भावनाव पर काबू रखें वरना कोई आपके फायदा उठा सकता है लखी कलर है औरेंज और लखी नंबर है पाँच आपने क्या उपाय करना है काले तिल तलाब में डालना है अगर आप तलाब नहीं है आपके आसपास नदी है तो आप नदी में डाल दीजिए बात करते हैं मीन राशी की मेन राशी वालों के लिए क्या पॉजिटिव लेकर आ रहा है आज का दिन पारिवारिक मातवरण सुखद रहेगा परंतु यूवर प्रेम संबन्दों में पढ़कर अपने करियर के साथ किसी तरह का भी समझोता ना करें क्या प्रॉबलम हो सकती है कुछ लोग जलन की भार्वना से आपके अलोचना या निंदा कर सकते हैं कई बार जल्दबाजी तता अति उत्सा में बना बनाया काम भी बिगड़ सकता है लगी कलर है सफेद, लगी नंबर है छे आपने क्या उपाय करना है पीले चंदन का तिलक जरूर लगाना है जब भी आप अपने घर से बाहर जाएं तो पीले चंदन का तिलक जरूर लगा कर निकले आएव हम यहां लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक